यो वाचिंग आमाद नगर्स देटे चानल आली पबलिक स्कूल मदे किटजीव समर कैंप से आयोजन करने तले होते हे शिबी तीन दिवस साल ले होते त्यात मुलानी नात अहमाद किरात आणी तकीर आणी इसलामीक प्रश्न मंजूशा या वर्स परधा सादर केला आणी लवकरच निकाल आपला समोरेना रहेत प्रेपूर लाब गेतला आज 25 में शिबीराचा शेवट्चा दिवसा निमीत अवरंगाबाच चे प्रसीद नात खवा हाफीज असरार नाना दी आले होते आणी तेंचा सोबत अहमत नगर एतिल जामिया मुहमत मियाचे नाजीम कारी अब्दुल कादीर साहब ये मुलान मदे नैदिश्मनो नाले होते आज चाल डोला सामना वह अथितिनी आपला विचारा चालेचे बानी दिवंगंत मौलाना अनवर नदवी यानचे स्मरन करुन सांगितले के हजरत मौलाना यानी अपला कार्याने समाजला अनेक देन गया दिल्या है या शालेचा लाप संपूर्ण शहराला होता है खान सर घेता है ते पुडे है शिवीर यशश्वी करना साटी अली पबलीक स्कूल चे चैर मनवस अंचलव अंजर अनवन खार सर यानी विशेश परिश्रम ग्याओन शहरातील सर्वा मौलाना जोडलेव या शिवराची मचा रहनी परिश्रम गेतले या शिवीरातिल पुड़ातिल अनस कुरेशी शालेचे जबबदर मुहमद अली खान आधी उपस्थीत होते मुझ को मालूम है मेरी आवाज नहीं जाएंगी तर दीवार को तकड़ा के पलट आएंगी अब भी वक्त हैं करो इन अन्धेरों का इडाच वरना ये नस्ल उजालों को तरस जाएंगी इस टेज़ पर सश्रीफ फर्मा अजदकारी सहाब और हमारे बड़े भाई जनाब अन्जर अन्वर्थान सहाब सामत परकातों सबसे पहले मैं बात मेरी यहीं से शुरू करूँगा एक दस-पांच मिनट आपके दर्मियान में हैं अन्जर सामत परकातों करूँ हली भाई इसके एक होगा कर देए सबसे पहले आपको सबसे पहले मैं मबारक बात पेश करना चाहता हूँ इस चीज़ की कि आप तमाम तरवा एक ऐसे स्कूल में पढ़ते हैं आप एक ऐसे इदारे में तालीम हासिल करते हैं इसकूल भी तरह इसलामिक थाउट जो स्कूल हैं जो इदारा हैं जो इसलामिक नजरिये के साथ चलता है अब्लाद के लि一下 के मिदा Lawrence में अब्लाद भी उटत जागीर भी फितना इसे वक्त में आप को एक इसलामिक फोट के शाण्यक थाउट के साथ इसकूल में पढ़ने का मतलब आप के लिए मुबारक बादी हैं कि आप एक ऐसे वक्त में जी रहे हैं आप ऐसे हालात में जी रहें जहां पर आपको इसलामिक नजरिये के तालुक से आप सोच नहीं सकते हैं लेकिन मैं मुबारक बात पिश्च करता हूं अन्जर सहाब को और मरहूम मौलाना अन्वर सहाब को दामत बरकात हूं कि उन्होंने एक ऐसा इदारा स्टार्ट किया है एक ऐसा इदारा शुरू किया है जो एक इसलामिक नजरिये के साथ चलता है आज हमारत हम तमाम बच्चों के ये नजरिया हो गया है कि जो स्कूल की इमारत बड़ी होंगी जो स्कूल बड़ा दिखेंगा वो स्कूल बड़ा होता है जो स्कूल की तामिरात बड़ी होंगी जिसमें बिल्डिंग होंगी वो स्कूल बड़ा होता है नहीं बलकि स्कूल वो बड़ा होता है जिसमें तरवियत होती है मौलाना अनवर खान साहब कि आप अगर पिछले प्रेवेस बयान को सुनेंगे उनकी इसपी चीज़ को सुनेंगे तो आप उससे पता करेंगे कि मौलाना हर जगा पर ये कहते थे कि डिगरियों का असूल तालीम का मकसद नहीं है कि सिर्फ डिग्रिया हासिल करना तालीम का मकसद नहीं होता है असल मकसद तालीम का यह होता है कि आपके अंदर तर्वियत आ जाए आपके अंदर अखलाग आ जाए आप उसके साथ इस महाशरे में, इस सूसाइटी में किस तरह से आप आपकी शबो रोज को गुजर करते हैं, इसका मतलब तालीम का हुसूल होता है, जैसा कि आप हम अगर डेली लाइफ को अगर हम समझे बच्चो, तो जो चीजे हमारी लाइफ में सबसे जादा most important things of life, दो च education, हमारा क्या है सबसे पहले education सबसे अहम होना चाहिए, तालीम क्या है इसको हमको समझने के जरूरत है, तालीम ये नहीं कि हम कोई doctor बन जाए, तालीम ये नहीं कि हम कोई science दा बन जाए, तालीम ये नहीं कि हम बड़े professor बन जाए, तालीम ये नहीं कि हम बहुत अच्छे post प तो आप डॉक्टर होंकर भी जाहिल हो आप प्रॉफिसर होंकर भी जाहिल हो आप बड़े से बड़ी पोस्त पर पैटकर भी हो याप्टर आपके अंदर इन्सानियत नहीं है। उसके पास Islamic thoughts होते हैं, उसके अंदर Islamic नजरियात होते हैं, उसके दिमाग में Islamic सोच होती हैं, Islamic सोच क्या कहती हैं, कि अगर आपके पास कोई माजूर बंदा आ जाए, अगर कोई abnormal person आपके पास आ जाए, जिसके अंदर ability नहीं हैं, कि वो society में survive कर सके, वो society में अपनी जिन्दगी को गुजार सके, उसके काबिलियत नहीं है, इसलाम कहता है, आप उसकी रखवाली करो, आप उसके साथ खेरखाही का मौामला करो, यह इसलाम आपको कहता है, और बेटा एक बात मैं आपसे यहां पर तमाम से कहना चाहता हूँ, इसमें से कौन-कौन बच्चे आगे क्या-क्या बनना चाहते हैं, कितने बच्चे डॉक्टर्स बनना चाहते हैं, कितने बच्चे टीचर्स बनना चाहते हैं, कितने बच्चे कलेक्टर बनना चाहते हैं, what is mean by collector collector क्या है एक I.S. officer क्या है हमारे अन्जर भाई है हम लोग पुरे तकरीबन पुरे मुलक भर में हम लोग साथ में प्रोगाम करते हैं मैं आपको इसलिए मुबारक बात पेश कर रहा हूँ कि आपके स्कूल का भी जो फिलहाल में जो आपके फॉंडर प्रेसिडेंट है यह अन्जर अन्जर अन्वर खान साथ यह सिर्फ इस काम के लिए आपके अहमत नगर के लिए काम नहीं कर रहे हैं बलके मुलान सल्मान साथ नजबी दामत पर का तो हमने एक बड़ी कान्फरेंस में कहा कि अगर अन्जर के नजरिये को तुमने समझ लिया तो हमारे आने वाले जो मुस्तबिल बे मुस्लमानों के हाला के उससे आप बच सकते हम बहुत एक अच्छे सोच के साथ आप एक ऐसे बंदे की स्कूल में पढ़ रहे हैं ऐसे फॉंडर के अंगर में आप पढ़ रहे हैं जो आपको एक बहुत अलग लेवल पर ले जाना चाहते हैं अन्जर भाई की जो सोच हैं हमने जैसा पिछले कुछ रोज कबल हम इस मामले में डिसकस कर रहे हैं थे यह जो इसकूल है आपको अभी जो कच्छी पकी अमारते नजर आ रही हैं यह कच्छी पकी अमारते आगे बोर्टिंग में कनवर्ट होने वाली हैं आगे यह जो इसकूल होने वाला है ये आपको डे बोटिंग, नाइफ बोटिंग, आपको फुल बोटिंग के साथ पढ़ाया जाएंगा और आपको यहाँ पर सिर्फ इसलामिक तालीम नहीं दी जाएंगी आपको दुनियावी तालीम ये दीन की तालीम नहीं दी जाएंगी बलकि दोनों तालिम को साथ में लेकर दिया जाएंगा आप अगर आज के माहूल को देखें तो मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ जो मेरे नजर मेरे जहन में आगए कि don't compare yourself with anyone you are unique हम देखते हैं कि कोई बच्चा आगे जाना तो हम तोड़े से डिप्रेशन में शिकार हो जाते हैं वो खेल जीत गया वो यह हो गया वो यह हो गया और हम वो नहीं कर सके don't compare yourself with anyone आप अपने आपको किसी से compare मत कीजिए अपने आपको कमजोर मत समझे आप सबसे ज़्याद अतापत हो रहे आप एक बात बताईए आपके एहमद नगर में क्या महले? चान बीवी का महले किसले किसले देखा है? सबने देखा है आपके पास का यानि वो क्या कहेंगे उसको ताज महले आपके इलाके का सबने देखा है उसको? खुबसूरत है वो? जी खुबसूरत है उसके बाद आपने ताज महल किसले किसले देखा है फोटोज में ताज महल जादा खुबसूरत है क्या वो बीबी का महल जादा खुबसूरत है ताज महल जादा खुबसूरत ताज महल को किस ने बनाया शाजाहान ने बनाया कोई इनसान ने बनाया बरावर अब ताज महल जादा खुबसूरत है क्या आप जादा खुबसूरत है कौन जादा खुबसूरत है Don't compare yourself with anyone You are unique आप सबसे जादा खुबसूरत है इसलिए के ताज महल को तो इनसानों ने बनाया आपको अल्ला ताला ने बनाया आपको अल्ला ताला ने बनाया आप अपने आपको कमजोर मत समझी आप आने वाला मुस्तबिल है आप आने वाला future है इस दुनिया का इस हिंदुस्तान का इस हमारे पैरे मुल्क के आप आने वाले डॉक्टर से आप आने वाले इंजिनियर से आप इस मुस्तबिल को सवारने वाले लेकिन इसके लिए शर्टे हैं शर्टे क्या हैं फिर मैं अपनी पहली बात पे जाओंगा I school with an Islamic thought आपको इस बात को समझना होंगा आपको ऐसे इसकूल में तालीम लेनी होंगी आपको ऐसे टीचर्स के पास पढ़ना होंगा आपको ऐसे लोगों के अंडर गाइडर्स में अपने आपको डालना होंगा जहां पर आपको Islamic thoughts के साथ आपकी मुकमत तालीम दी जाती हो और इसके साथ मैं आपको चंद बाते ये बताना चाहता हूँ के आने वाले मुस्तक्बिल में आपको क्या करना है इसके लिए सबसे बहदरीन काम ये है कि आप अपने आपको तालीम में मशगूल करो अपने आपको जो भी आप माहिर बन रहे हैं बिसाल की तोर पे भी कोई fourth standard में है कोई third standard में है इसमें से English किसको सबसे अच्छे आती है English महराटी किसको अच्छे आती है उर्दु किसको सबसे अच्छे आती है नुरादी खायदा किसको सबसे अच्छे आता है तो जिसमें आपको सबसे अच्छी चीज आती है उसके तरफ आप जाईए अगर आपका खेल अच्छा है उसके तरफ आप जाईए जिसके तरफ आपकी सोच कहती है आप उसके तरफ जाईए अगर आप अपनी सोच को इसके तरफ बदलोंगे तो आप बहुत आके जा सकते हो मुझे चन्त बाते जो आप से कहनी थी वो मैं कह चुका लेकिन फिर मैं देख लेता हूँ कि कुछ बाते आप से कहनी थी वो ये है कि योवर टाइम is very important हमारे पास एक थोट है बटा, टाइम इस टाइम इस टाइम इस मनी time is money इंग्लिश में money किसको कहते है पैसे को पैसा important है कि बेकार है important है means time is money time कैसा है important है अभी आज का इस वक्त का 12 बच्च के 10 मिनट हो रहे है क्या अब ये 10 मिनट वापस से बलट के आएंगे आएंगे क्या आज के इस तारीक के 25 तारीक के आएंगे पलट कर 12 बच्च के 10 मिनट गभी नहीं आएंगे इसलिए आपकी जिम्मेदारी है कि आप time की गदर करो जो बच्चें जो लोग time की गदर करते हैं उनका वक्त गदर करता है और जब वक्त उनकी गदर करता है तो पूरी दुनिया उनकी जब भी दुनिया में इनकलाब आया जब भी दुनिया में लोग कामियाब हुए वो सिर्फ एक चीज से कामियाब हुए और वो हुए बढ़ाई से आपकी जिम्मेदारी हैं आप एक अच्छे स्कूल में तालिम हासिब करते हैं जो बच्चे दूसरे भी स्कूल में तालिम हासिल करते हैं उनसे भी में मुखातब हूँ कि आप जो भी स्कूल में तालिम हासिल करते हैं दो चीजों का खया लगते हुए तालिम हासिल करें सबसे पहले अहम चीज है उस्ताजों का अदब हमारे जो टीचर्स होते हैं हमारे जो टीचर्स होते हैं उनका अदब बहुत इंपोर्टन है जो टीचर्स का अदब करते हैं जो टीचर्स की रिस्पेक्ट करते हैं तेक रिस्पेक्ट जो टीचर के साथ अपलाई नहीं करते हैं जो सिर्फ टीचर को क्यों रिस्पेक्ट करते हैं, टेक रिस्पेक्ट कि उनके अंदर कोई जहनियत नहीं होती हैं, वैसे बच्चे बहुत आगे जाते हैं, जो बच्चे असादिजा का अदब करते हैं, वो दुनिया में बहुत कामियाब होते हैं, आज का यह जो समर कैम्प रखा गया तीन दिन का आप अगर पूरे महाराश्रा की इसी हिस्ट्री उठा कर देखेंगे स्कूल कोई और पेपर्स की तो कहीं पर भी इन पच्चों के एक्टिविटी को नहीं लिया गया जो हमारे आपके एंजर्बाईन है यहाँ पर एहमनदनगर में आपके लिए तर्ह तर्ह के उन्हों कुछ पोटोस भेज़े ते जिसके ज्रीय से मैंने देखा कि तर्ह तरह के आपके पास प्लेश हुए जम्पिंग प्ले हुआ, कुछ पुटबॉल प्ले हुए, कुछ चेर प्ले हुआ, कुछ संगीर टेबल हुआ, कुछ लिम्बू, चम्चा वगएर, बहुत सारे खेल हुए तो खेल भी बहुत इम्पॉर्टन है, वो जो शेर है न, के पढ़ोंगे, लिखोंगे, बनोंगे, नवाब, पढ़ोंगे, लिखोंगे, बनोंगे, खराब, बलके वैसा नहीं है, आप इसके सासाथ अपने एक्टिविटी को जारी रखे, इस समर क्याम का हिस्सा बने, इसी त नसीब करें, मौलाना ने 2017 या 2018 में शायद से एक प्रोगाम में अंजरभाई के हमारे मुलातात हुई थी, जब इसकूल कही और जगा पर ता, जब मौलाना ने कहा था कि हमारे स्कूल में जरूर आना, वो मेरी बन नसीब ही रही कि मैं मौलाना के वक्त में नहीं आ सका, ले अब नात हम सुने हैं, और अक्सर हमने यूटूब चैनल पे भी और लाइद भी हाफिस असरार को सुना है, तो मैं गुजारिश करों कि चंद आशार आप पुड़े हैं और दुनिया में खुदा का आधरी लेकर पयाबाएं प्यारे नवी जी, आला हूर बखाया, प्यारे नवी जी, अला हूर लिजा, जुकाने आए बंदों की जबी अल्लाह के दर पर जुकाने आए बंदों की जबी अल्लाह के दर पर सिखाने आदमी को आदमी का एह तेरा माए सिखाने आदमी को आदमी का एह तेरा माए मुद्निया में खुदा का आखरी लेकर पयामा है शाने नभी जी अल्लाह हो अल्लाह प्यारे नभी जी अल्लाह हो अल्लाह शाने नभी जी अल्लाह हो अल्लाह प्यारे नभी जी अल्लाह किया जब भी किसी कजब ते ताबात नुवत का तो फिर मैदा नभी में ख़त्मे नुवत के खुलाह हये तो फिर मैदान में ख़त्मे नुवत के खुलाह है वो दुनिया में खुदा का आखरी लेकर पयामाए शान नबी जी आल्ला हो अल्ला प्यारे नबी जी आल्ला हो अल्ला के खुदा शाहिद ये उनकी फैब जे सुम्बत का नतीजा था खुदा शाहिद ये उनकी फैब जे सुम्बत का नतीजा था शहिन शागिर शहिन शागिर पड़े कदमों में जब उनके खुलामाए शहिन शागिर पड़े कदमों में जब उनके खुलामाए वो दुनिया में खुदा का आखरी लेकर पयामाए शाने नभी जी अलाहो ऐलाह प्यारे नभी जी अलाहो ऐलाह माशाल लब हुए अपर एक मरसिया लिखा जाया और पड़ा भी गया तो हाफिज असरार ने वो पड़ा था आप में सुना रहेंगा प्रेंदुस्तान में प्रें मुल्क में वह बहुत वादर हुआ अब इस्तिफाक की बात कि हमारा अली पड़िक स्कूल जैनल किसे साजी को कोई हासिदीन के तहट है हो गया उसकी कोशिश चल रही है वहना वो अलहम्दुल्ला उसके काफी विवर्स भी आए तो मैं गुजारिश करूं हाफिज असरार से कि वापस से वो नाइव आप उसको सुना है मौलान मुहम्मद अनवर मौलान मुहम्मद अनवर खालिक का वो दीवाना अस्थाब है शम्श मावो अस्थाब है शम्श मावो उस शम्म का परवाना मौलान मौहम्मद अनवर लेजे की मलाहत जब याद आएगी रोएगे तड़ पाएगे तेरे वो तड़ आएगे तेरे वो अकबाल हकी माना मौलान मौहम्मद अनवर वो किसे का जनाजा था कुछ तुछ तुछ को अंदाजा था वो किसे का जनाजा था तुछ तुछ को अंदाजा था लोटा है सबी का वो लोटा है सबी का वो वो रिश्द वो हकी माना मौलान मौहम्मद अनवर खालिक का वो दीवाना अस्खाब हे श्रिशमा वो उस शमीम का परवाना मौलान मौहम्मद अनवर माशालल। अज़ात लुछ प्रोग्राम को आगे बढ़ातेवे मैं अब ज्याद वक्त ना लेतू है मेरी गुजारी शेशेश भी हमद खाज़ पढ़ने वारे किरत करना है मुक्तसर में ज्यादा ना पढ़तेवे पुक्तसर अपनी नाद याहम्द को खत्म करें गोग की किल्डे पे जोहर तो दम को प्रोग्राम खत्म करना ही ठीच है आप बारबातू आप नाप बारबातू I am Padaan Hamzah Asif I am student of Ajay पबीक स्कुल इंसिन स्टेंड़ I am reciting a surah naba आज़िए बिल्लाही मिन श्यवाँ राजीम इसमिल्ही रहमाई ररहीम ठर्म इसाओनों अलिन नबा इसाओनों य अल्थी हुम फी हम फ्रहुन कला सेयालम।। थम कला सेयालम।। अलम जयाल अरद मिहादा वालकनाद कम अचवादा वचलकनाद कम अजवादा वजादना नोमकम सुबादा वजालना लेला लेषा वजय ले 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 ल लजओत समां सच्जाजा लिनुंखरिज लेह अब राबाव येला ये उन्न दिन हफाफा जजब लेखते लोगई उन्नास जब लेखते लों लोगई बारिव थे कर्या लेखते लेखतें लेखते हैं बिस्मिल्हिर्रह्मानिर्रहीम नम्यकुल्दीन अपरू मिन अहलिल्किताब वालमश्रिकीन मुपकीन हता तातियों अल्बयिन रसूलٌ मिन अव्यायत लुसुफं मुतहर फी हा व्यकु टीमा वा मतकर्रक जजीन अुद ब किताब इला मिन बादिमा जाएत उन बैदिना जारां जारां अल्यकुम वराह्मत लड़ाय वर्कातु। अल्यकुम वस्वामत लड़ाय वर्कातु। आया मशीक अबुदरीमा आओूजुब बिल्ही मिन श्शेदान इल्रजीम बिस्म लड़ाह्मान इल्रहीम अरह्मन अल्मा कुरान फल्ग बिसंण इल्म हु बयाएएएएएँ प्हुफëच्च यूल्ग। भुब भुबरान वर्णनन coherर्ण वर्कातु उधुद具 श्वयाएएएएएएएएएएएएएएए ws वड़गईएए rainbow बीजारा डावाल मीदारा आ गभगाल इल्व आड़ी लाद रिम्सातु आव्स आप्स एल्भा बालक में तो मैंने में उप्याद सुन्दित मैं जफ ताना नाम एं महम्मद दील का उजाला नाम एं महम्मद पूचेंग अल्ला नाया रक्या क्या में ये कहूंगी नाम मुम्माद पूचेंग अल्ला नाया रक्या क्या और राजेमि आदा दो औरो। सब्सक् 對 कई प怎麼 कर रा ताम इस अपिर्थन केवट, मुम्मद उन में अन्य का लिए आधिए सब्सक्रार्राался उस जानाना के मगें, अुसक्तrors लिचान आगे है वाला नाया नाया लोगों को फढ़का रहा था लिंज अjść नूँ अलेजसलाम उनके जिंदगी में आये और उनको समझाने लगी कि यह जो कर रहे हूं वो कर ला थे लेकिन वोग उनकी बात नहीं मानते थे और हर रोज उनको ही गालिया देते रहते थे हर रोज का चर्था था उन लोगों के अलावा मुसल्मान भी थे जो नूँ अलेजसलाम समझा रहे थे तो उन लोगों ने नूँ अलेजसलाम को फत्तर फेंके मारा और टंडे से भी बहुत मारा जिससे लोही वबरकातु हूँ आयें सेयद उसे रिक्वान अलाव की कसम मेरे होटो का इना मेरे अल्ला के कब्ज़े में है मेरे जबान के बोल पर अल्ला का कब्ज़ा है मेरे यहां बैट में पर अल्ला का कब्ज़ा है तुमारे याखीश का राइश पर अल्ला का कब्ज़ा है तुम अपनी रख की कौन कौन से रमतों को जुटा एक माली के जिसका नमननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननननन कुरान को उतारा घर्दी को बिचाया आस्मां को उटाया आस्मान की शक मेरे जमीन का बश्च मेरे लाग का इरादा है अस्मान की शक मेरे लाग का इरादा है बार ओर गार मेरे लाग की बादा है तू शब्शुन मेरे जानत है तू शब्शं मेरे सालत है आलत तेरा परवाना तू माहे नबुवत है ऐ जल्बाई जायाना तू शम्शम मेरी सालत है आलब जल्ब तेरा परवाना तू माहे नबुवत है ऐ जल्बाई जायाना खाते है तेरे दर्काँ पीते है तेरे दर्काँ खाते है तेरे दर्काँ पीते है तेरे दर्काँ पानी है तेरा पानी दाना है तेरा दाना तो शब्ष मेरी सालत है आलम तेरा पढ़वाना हर फिल्ख में को तेरी हर शम शम में जो तेरी हर फूल में जो तेरी हर शम शम में जो तेरी बुल बुल है तेरा बुल बुल पढ़वाना पढ़वाना तू शब शब मेरे साहरत है और सभी जो बच्चे जैसे के हम तुमें तीन नाख ले तीन किरत में तीन जो बच्चे आएंगे मैं नेम इस शेख इब्राहीम नजीम I am from food standard of Ali Public School मैं आज अल्ला की कुदर सुनाना चाहता हूँ मैंने अल्ला को ढूना तो इसना अपना तारफ फर आया मैं हूँ जो मौत से पाक हूँ पाबन बन के चलो उस अल्ला के जिसकी शेख शाय है उस अल्ला के जिसना मुझे बनाया सल्ला के पाबन बनो जिसने मुझे आखों कर्मू तिया जबान में बूल तिया जिसम में ताकत थी अकल को समगतने के औसाब ते उसल्ला के पाबन बनो जिसने कुरान को उतारा जिसने धाती को बिचाया जिसने आस्मान को उताया आस्मान के चट मेरा आला के कबजे में है जमीन का फश्ट मेरा आला के कबजे में हुवाओ के जर्रा कला Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh My name is Shaykh Arjilani Shaykh I am studying in Alipopics school in this is Paisa Paisa I am studying in Alipopics school in this is Paisa Paisa I am studying in Alipopic school in this is Paisa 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 moral This is An Elder I am studying in Alipopics. आगादन वालाबी मिका खैरी तर्गी तिर्गी तिर्गी आखो का तारा नामे मुहम्मद दिल का उजाला नामे मुहम्मद आखो का तारा नामे मुहम्मद दिल का उजाला नामे मुहम्मद सल्ल लालाव अलाईवी वसल्म सल्ल लालाईवी वसल्म पूछे वाईला आलाया है क्या पूछे वाईला नामे मुहम्मद सल्ल लालाईवी वसल्म पूछे मुहम्मद तू कुजा मन कुजा तू अमीरे हरम मैं फकीर हजब तेरे कुन और ये लग मैं तलग ही तलग तू अता ही अता तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू कुजा मन कुजा तू हकीक है मैं फिर्प है सासू मैं हुब बंगा तेरा तु है मालिक मेरा याई लाही तेरे घर पे घरी हुसारी मैं हुब बंगा तेरा तु है मालिक मेरा याई लाही तेरे बंगा तेरा हुसारी जिसको चाहे गर गर बना दे जिसको चाहे तु तक्त पर बिठा दे जिसको चाहे गर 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 बना दे जिसको चाहे तु तक्त पर बिठा दे तु है मालिक यपता तु जिसको चाहा या इलाही तेरे बंगा तेरा हुसारी ताम किर सबי पर दे जिसको चाहे तनाई। फार्योच टनाई पर दे जिसको चाहे तनाई हुसारे जाइ जाबता हु माय कुम उथमु शिसको गर जाए उनाना कुम उजितु तक्तवु अव्वाँ अव्वाँ तुमे दिशु ने शेतावाँ अव्वाँ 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 अफ़्व। मा युदू तेरा कान परदा रखावाँ इदत भी थी बढ़के दियां ओ कादिशेंद ओनत भी ताम कद भी उल्वक्त भी कर दें खतावार माफुदू वे रिष्ट रिष्ट रिष्टिया तो छोड़ें अब जलक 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 सहर का वक्त था मासूं कलिया मुस्कुराती थी हवाएं खैर मक्तम के तराने गुन गुनाती थी अभी जिपरी लभी ना उतरे थे कावे किमर से के इतने में सदा आई है अब दिल्ला के घर से मुबारक हो चछे उतो सराट श्रीश ली आई मुभारक हो मुहमध मुझ्ट मुस्त राई्ट उत ओी हुद्दा मुद्व मुपन अई सद्द पोश्सकी जए लाफ्दों कि अ रह्मान इव रहीम, जाल क्यों इव्ल minutes i Y画 सब्सके बिगना सिर्स्त मुष्त की सिरात इंत इने नहिता कर दीて अया कर दू इंत दो ब電्र कंद हो और सुन में आपकर भी जा सरथ ऐह this कुले लो और्नाила बजल मा firefighters लो खना जलन कुले उनह झानी लोमन जन जनाहतार ओ मा एबदारत लावदार्तों लो इस पुल्वेम इसके लो LIKE म?」र्य लोर ne firmन मा एिसोप जलनैमा कुले अलन्तिता से का वक्ता मासूम कलिया हुँ स्कुराती थी हवाई पे मस्दां के तरा उन्मूनाती थी हभी जिप्ली भी देखी न ते कावे एक बिंबर से तरा उन्में तराई आतला के कई गए गए असलाम अलेकुम राहमतो लौह वबरकातू आंसारा कुरेशी थी from Great Dance, अजिए स्वांपूनाश्य अच्यों के तराउने कि तरूरी I have always believed that every testing time comes with a great lesson for all Right now, the whole world is suffering from a global pandemic But this global pandemic has a special message for all of us for the first time the whole world has experienced self-isolation and social distancing and I'll tell you something, if a person is differently abled, there is nothing new in it we differently abled people have been living in quarantine since forever so I hope and I pray that when the world heals inclusively let's ensure that we leave no one behind remember one thing, that when we put this with someone's ability it doesn't sound respectful, it doesn't sound polite, it doesn't seem right some people are born in this world just to walk around and stand without any purpose in life whereas luckiest are those who make marks and stand out if you are that person, congratulations, shine on and don't let the world live your life I am very excited to speak about my school, I am student of Ali Public School My school is West School University My school is near Buranaga They are a beautiful long playground My school is short-term and your school is quite close to the heart, I am very proud WORKING My school is my second home this school is built by हजिरन मुला नामर कांसर जाज़क अल्हाइब स्लाम आलेकुम और रहमत अल्हाइब बारकातू मैंने में इस पतान हम्जासीब मैं स्टूडर अलप अलिक अभी दुस्कूल इन्सी स्टेंडर मैं रिसाइटिंग अल्नाद ए मेरे हम नशी चल कहीं और चल इस चमन में हमारा गुजारा नहीं ए मेरे हम नशी चल कहीं और चल इस चमन में हमारा गुजारा नहीं बात फूलों की होती तो सहले ते नहीं अब तो काटो पे भी हमारा नहीं जब यह चमन को जरूरत पड़ी खून हम ने दिया वरदले पेश की जब यह चमन को जरूरत पड़ी खून हम ने दिया वरदले पेश की फिर भी कहते हम से यह एहले चमन यह चमन है हमारा नहीं एए मेरे हम नशी चल कर यह और चल इसे चमन में हमारा नहीं गुलामों का सर पर वोज मारी गुलामों का सर पर वोज मारी परेशाओं से अब कौन उठाएं गुलामों का सर पर वोज बारी परेशाओं से अब कौन उठाएं कभी आया जो आखों में अधेरा तो चक्रा कर कदम में डग मगाएं कभी आया जो आखों में अधेरा तो चक्रा कर कदम में डग मगाएं कभी लाची कभी दीवार पकड़ी मगर फिर भी कदम जम दे न पाएं न बेटा है न पोता है न भाई न बेटा है न पोता है न भाई कोई घर का रही जो साथ जाए नहीं अब आरजुए वापसी की वही रखें खुदा वापस न लाएं गुनाहों का कसर पर बोजबारी परेशा हो इसे अभी काहन थाये जजाक लुदा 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 है न पोता है न पोता है न बेटाहि वापकातू मैं इम इच आम शेहिद जुलेज आश्तरी इं थर्द क्राश इम इच आश्तरी इम इच आश्तरी तर्द क्म ऺाद्धा लुदा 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 कर लुदा लुदा इन थाये भाष्पी तेरा, ढूर्भानु इस्टूर वा अरसल अलगी तविरन अबावी तर्मीर भी जारोति सदक अल्ह अल्हित अज़ी असलवर कातुर बनुगी मैं हाफेज पुराइश बनुगी मैं हाफेज पुराइश ए मेरे प्यारे बाबा जार मेरे दिल में है अर्मार है अर्मार मैं भी मदर से जाओंगी बनूगी मैं हाफिस पुराद ए मेरे प्यारे बाबा जाओंगी मेरे दिल में है अर्मार मैं भी मदर से जाओंगी बनूगी मैं हाफिस पुराद लुप लुप ना बिल गुरादी या रब बना जैयन अख्ला बना बिल गुरादी या रब बना सुना है हाफिस खुराद के माबाप जन्नत मिलती है ताज हुबर उनके सर पर शान और इज़त मिलती है सुना है अब जन्नत के लुप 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 आपकों कतारा नामे मुहम्मद, दिल का उचारा नामे मुहम्मद, सललनाहू आमे मुहम्मद, दिल का उचारा नामे मुहम्मद, सल्लनाहू अलाईदी मुहम्मद, सल्दनामु आई लीव सल्दम पूछे का अमा अला यार क्या क्या पूछे का अमा अला यार क्या क्या दिल का अचाना अमे मुहम्ब सल्दनामु आई वसल्म सल्दनामु आई वसल्म दोनों जहां की जहर हो रैकु आरण अलाई वरका आपो खतारा नामे मुहम्मद फिलका उख जाना नामे मुहम्मद कुछे गालाओ अलाओ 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 जाना नामे मुहम्मद मैंने सल्लल्लाहु अलईवसल्म आपो कतारा आमे मुम्मान दिलका उजारा आमे उम्मान मैंने में बाबाजान मेरे दिल में है अर्मान हे अर्मान सादी मदर से जाओंगा बनुवरा में हाफिस कुषान नौ मिल्बू बनादू सैयन अखला बनादू अदब करो ऐ प्यारी बच्छो अदब करो माबाब का पाओ तले है जन्नत मा की अबा जन्नत का दरवादा इसको अपनी जाजर जादा जहां हमारी प्यारी है इसके मल का मोल नहीं है मन का उसकी न्यारी है हम जूले में सोएं लेकिन वो हीले में सोई है हम पर आपक आने पर गोरा कोई तक रोई है उसने हम को पाला कोसा उसने ही बलवान किया उसकी मीटी बोल बोल कर बाशा का बद्धान दिया कहना उनका मानो बच्चो उनकी इज़त करते रहो होंगी इज़त मिलेंगी दोलत मा की दिल्मत करते रहो ए अल्या तु बख्षते हमको प्यारी मा के सदके में मांगी है दुआए तासी ने रोरो कर इंपज़तों में जाता कर्ला प्यारी माला सब्सक्रा करते रहोंदी इज़तों में तासी आता करते रहोंदी इज़तों में तेरे गर के फेरे लगा ता रहूं मैं सदा सुने मौगक्त में आता रहूं मैं यार अर्भना इन हम लना यार्भना इन हम लना और में हम Naittt Mewraajid I study in Ali Public School in 6th standard I give you a speech, helping others the purpose of life happiness begins from the moment you do something for others those who consistently help others are happy and do not come across any obstacles in their life the purpose of life is to serve others however when you are doing so you should not expect something in return your intention should be to lessen other people's measure service to be other sincere and learn and learn from the heart only then it is fruitful do any trees eat their own fruit no this teaches that human being should not only use the mind and body such from themselves but also but also to search for the Muslim is the one from whose hand and tongue the Muslim is sick I am 6th stender in Alibabhi school now 1 3 1 2 3 4 5 में तूपान बता कर जिस दिन हम मैदार में आएंगे वक्त के सारे बिरॉलों को बाति के जब्ष दालों को हम अपना दर्बार बनाएंगे इन्शालो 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 बाति के किसी नश्कर से हम खौब नहीं खाते हैं हम जानद दे देते हैं मैं जाते नहीं जाते हैं तारी गुर्टा करते हो हम गाजी करियाते हैं हम अपने दिन की खाति लए तूपार से अड़ जाते हैं अंजामों जो भी खुद को हम रोक नहीं पाते हैं सर्जे के रतीजी पर हम मैदा में उतर जाते हैं हम अपने ईमान की ताकत रखो में बैंते खूर की शितत तुमकों भी एक रोज दिवाएंगे वक्त के सारे बिरो लोगों बातित के सब सुल्टानों को हम अपना दर्वान बनाएंगे कोटों पर कुरान से दिन कुपान बसा कर जिसन हम मेतान में आएंगे वक्त के सारे फिरो नोख को बातिं के सब सुलतानों को हम अपना तर्बान बनाएंगे करनार, कलो हुम्म लप्प Workshop और कला के लथ Selfie मेंक मैंन पर फेक्ट, प्रैक्टिस। मेंक मैंन पर्फेक्ट, यसके अन्सद के कॉं़िदेस होता है, वो यहां पर आकर कुछ बो रहा है, वो यहां पर आकर इतने अच्छे तरिचा से उसका वो अन्दाज एक उफ्तगु, उसका जो उतार चड़ाऊं उसके अंदर जो था बहुत बहतरीन था आपके अंदर जो confidence है इस सबसे ज़्यादा बहतरीन है और जो इस इंसान के अंदर कुछ करने की सोच होती है confidence होता है कि मैं ये कर सकता हूँ I can do it जिसके अंदर ये सोच होती का I can do it मैं ये कर सकता हूँ तो वहीं इनसान कामियाब होता है और आप तमाम के अंदर वो चीजें हैं आप यहाँ पर आकर खड़े हुए मैं आपको Oxford University का एक thought है मैं जो आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि winner is a winner winner is a winner but participant is more important than winner तो जीतने वाला तो जीतने वाला होता है इसमें कोई शक नहीं जीता है उसके लिए मुबारक बाद है लेकिन उसमें हिस्सा लेना ये सुबसे बड़ी बात होती है आप लोग यहाँ पर आकर खड़े हैं यहाँ पर आकर आपने कुछ बाते कहीं आपने नाद पड़ी, आपने हम्द पड़ी, आपने तकरीर की, आप खाविले मुबारक बाद हैं तो चन्द चीज़े मैंने नोटिस की हैं, वो ये हैं, कि आपके अंदर अबिलिटी है तमाम बच्चों के अंदर एक ability है और वो ability है speech की बात करने की आपके अंदर इतना अच्छा accent English language का मैं आप अपनी खुद की बात बताता हूँ यह accent मुझे 12th standard तक नहीं आया जो लोगों का आपके पास आज accent है यकीन मानिये आप आप जितने अच्छे तरीके से बोड़ रहे हैं मैं दो से तीन लोग जो अगीर में एक बच्चे ने आकर तकरीर की जिसने वो हदीश थोड़ी से भूल गया था क्या ना वो जो बच्चे ने तकरीर की मौास वोटा है accent माशालला वेरी नाइस और सारा इस अलसो वेरी कुड़ आपने बहुत अच्छे तरीके से यहां पर आकर पेश किया कि कोरोना में हम सब आईसोलेशन में थे हमको क्या कि कितनी अच्छी बाते उसके अंदर थी अगर आप लोग उसको सुनते तो समझ में आता और आप लोग जो आज यहां पर आकर इतनी अच्छी तरीके से इंग्लिश बोल रहे हैं आप आगे चलकर मुस्तफिल के अंदर बहुत सारे चीज़े आप कर सकते हैं आप जैसा कि इंग्लिश लैंग्वेज आज हो गता हैं और आप लोग इसको सीखनी की जरुत है और आप जितने अच्छे तरीप इंग्लिश लैंग्वेज को समझेंगे पढ़हें के बोलेंगे वह इतिना आपको आगे ले जाएंगी English language बहुत जुरूरी है आप बहुत अच्छे तरीके से उसको पेश कर रहे हैं पहली चीज थी confidence और दूसरी चीज जो मैं आप आप तमाम की यहां पर correct करना चाहता हूं कभी भी आप यहां पर आएं दो चीजों के याद रखी जब आप इस्टेज शेयर करें तमाम इस्टेज शेयर कर रहे हैं आप इस्टेज पर खड़े हैं फर्स्ट फॉल आपकी यह चीज है कि आप आते से शुरू नहीं होंगे आप इस्टेज पर आगए और शुरू के बिश्मिल्लाहिरमारे रहीम आखो का तारा नामे मुहम्मद दिल का उजार नहीं आप इस्टेज पर आईए एक्दम फुली कॉन्फिदेंस के साथ आप स्टैंड होए तमाम को देखिए और एक बात जब आप इस्टेज पर आगए इस्टेज पर होता हमने पहले ही का है don't compare yourself with anyone you are unique you are middleman Allah subhanahu wa ta'ala आपको Allah subhanahu wa ta'ala ने बनाया आप unique है आपके अंदर और किसी के अंदर की काबिलियत को आप compare मत कीजी आप unique है आप यहां पर आईए सब के आँखों में देखिए और टेरिंग से बोली Allah का नाम लेकर अपनी तक्रीब की अपनी नात की बिसमिल्ला बूल को शिरुआत कीजी बस अगर आप एक चीज़ की यह कमी थी कि आप थोड़ा से यहां पर आने के बाद घबरा रहे थे बाकि तमाम बच्चे बहुत बहुत बहतरीन है यह जो आपको आद यह स्टेज मिला मैं किसी बिला मुबालगा की बात कह रहा हूं कि बहुत सारे बच्चों के अदर कॉलिटी होती है उनके अंदर बहुत सारी ‫शमताए होती है लेकिन वह स्टेज ना मिलने की वज़ा से उनके स téléphone लो क06ी से वक्त पर इस्तेमाल नहीं होने के वज़ा से वो दुनिया से बहुत झेल कि यह आपको average है लेकिन आप तमाम जो सातिजां यहां पर पढ़ारे हैं यह कि जांए अपने अपने बच्छों को आप धिर आ कि बच्छों को इस तरह कि आपके आरिश को तैया है कuden लिए अपने दिढ़ की जजा करें और इस्टेश पर बूलनी की प्रेक्टिस भी है बस मैं दिल से दुआ करता हूँ कि अल्लह ताला इस इदारे के जो बानी मबानी है और हमारे महराश्टर के जो अजीम आलिम इदीद थे हदरत मौना नौर सब्खान साब रहमतुल्लाहियाले अल्लह ताला हदरत को खरीके रहमत फरमाएं अल्लह ताला इसमें मजीद बहारे लाए इसको लह लाए इसको जो हो तो आगे तरफियां तक अल्लह पहुँचाए ऐसी मेरी दिनी दौा है कि अल्ह ताला इसको और आगे तक बहुत दूर तक ले जाए यहां से अल्ह ताला एक तरफ दीन के दाई और दूसर तरफ जो है तो दुनिया के अजीम इनसान यहां से पैदा हो ऐसी मेरी दिनी दौा है मैं बहुत शुक्र गुजार हूँ, अन्वर खान साथ का, अली भाई का, और तमाम स्टाफ के लोगों का, कोनों ने मुझे यहां मदू किया, और इज़त दी, अल्लह ताला सबको जज़ा खेर अटा फरमाए, सबकी कावीशों को, खितमतों को अन्वर खुबूल फरमाए, श इसने दूर का सबर करके, आपी असरार साभ यहां हमारे बीच आए, इंशाला ऐसी इंको बुलाते रहेंगे, और यह भी उमीद रखते हैं कि आप बच्चे इसी अच्छी आवाज में पढ़ेंगे, तो इंशाला बहुत जल्द हम बहुत बड़े लेवल पर प्रोग्राम अब यह तो समर कैम का इंटर्नल प्रोग्राम है, अब यह आपके पैरेंट्स भी आना है, आपके फिर रिलेडिव्स भी आना है, और भी बच्चे इसमें इंशाला शरीक होंगे, होंगे इंशाला, चल्द जजातला बहुत बहुता है, जजातला सलाम अलेकुम रहमतुलाहिव वरकातू, आज 25 में 2022 अली पब्ली की स्कूल की जानिब से समर कैम का इनकाद अमल में आया था, जैसा कि आप तमाम जानते हैं, कि 23, 24, 25 तीन रोज यह समर कैम था, एक वेकिशन्स होते हैं, बच्चे जिसमें इंजॉई करते हैं, अपने घू दर्टियों आया ही, आपके अंदर जैबे नेटी हैं, आपके अंदर जो काबिएथ हैं, आपके अब यहां पर आकर बताईएं और माशाओ लला यह जो समर कैम में यह बहुत ज्यादा कामयाब रहा, बहुत सारे अलग-अलग स्कूल से तकरीबन 12-15 स्कूल से तलबा यहां पर आये और इसमें शिर्कत की बहुत सक्सेस्फुल रहां जिसमें बच्चों ने अपने अंदर जो जो काबिये थे उसको पेश किया किसी ने स्पीच, किसी नाद, किसी ने किरत, किसी ने नजम, किसी ने प्लेस, किसी ने ड्रामा बहुत सारे activities यहां पर हुई है मैं आप से दर्खास करता हूँ कि आप भी इस summer camp के जरीए से ये पेगाम आप तमाँ तक पहुँचाना चाहता हूँ कि आज के हालात की जरुरत हैं कि हम हमारे बच्चों को एक दीन के साथ-साथ दुनियवी तालिम देने के लिए कोई मनसुबा बनाए और अल्हमदलिल्ला अलिपबलिकी स्कूल इस पर काम कर रहा है और आज अलिपबलिकी स्कूल के जानिब से जो summer camp हुआ है इसके अंदर ये बात भी उनकी जानिब से कहीं गई है कि बहुत ज़र्दी यहां पर बोटिंग भी शुरू होने जा रहा है और बहुत कम लिमिटेड सिट्स हैं जो नदवी 30 का पैटन भी यहां पर शुरू होने जा रहा है और बहुत सारे यहां पर तरह तरह की प्रोगाम यहां पर शुरू होने वाले है आप तमाम से दर्खास देहें कि आप जुरूर अली पब्ली की स्कूल बुरहान अगर अहमत अगर में विजिट दीजिए यहां पर तश्रीफ लाइए अपने बच्चों पहले आप यहां पर आकर विजिट कीजिए अगर आपके समझ में यहां पर आता है तो फिर आप अपने बच्चों को जुरूर इसमें दाखला लीजिए अलिभ अगरी की स्कूल के जो भानी मुणाना अनवर खान साब रहमतुल्लए अले के फर्जलंजिए जैयाफ जिर अञ़क्त लिए आपके बच्चों के बच्चों की स्कूल के सवारने के लिए वो कुशा है और आपके बच्चों के मिस्त्चों के बहतर बनाने के लिए फिकर मन है आप से दर्खास ते हैं कि आप अपने बच्चों की देनी और दुन्यावी दोनों तालीम के लिए अली पब्ली की स्कूल का रास्ता इफ्तियार करें जजाक लगा खेर और कसी रहा है अली पब्ली की स्कूल रख्मन नगर में नातिया अंडिया और चिरात के प्रोग्राम में अज़री की अल्लाबाद ने तुफिक दी माशालला ये अदर्मौन अन्वर सहाब रख्मत लाले का कायम करदा बहुत बहुतरीन स्कूल है और उनके फर्जान गरजमन, अनुबर भाई, ये हनुजर सहाब और उनके भाई अली भाई, अल्हिञललाब है, बच्चों की दीनी और दुन्य थालिम की सिल्सले में, वाभ थजरास से दर्खास है, कि आप अपने बच्चों को इस स्कूल की तरफ राहिब कीजिए, और य प्रतिने दिया आयनूल शेख एटीवी न्यूज अहमद नगर